जेल की रोटी खानी पडेगी जेल का पानी पीना पड़ेगा ये कहावत तो आप बजपन से ही virtue आए हूंगे लेकिन एक आरूपी जिसे जेल में रहकर ना तो जेल की रोटी खानी है और ना ही जेल का पानी पीना है बल्कि उसे तो जेल में रहकर वी आईपी ट्रीट्मेंट चाहिए उसे जेल में रहकर अंडा और चाउमी चाहिए जी हां ये फर्माईश जेल में रहकर कोई और नहीं बलकी कोलकाता में डॉक्टर, बिटिया के रेप और हत्या जैसे जगन्य अपराद को अंजाम देने वाला आरूपी संजेरोय है कोलकाता केस के बाद पूरा देश शर्मसार है वही आरूपी संजेरोय जेल में भी मौज काटना चाहता है वो जेल की रोटी सबजी खाने की बजाए चाउमीन खाना चाहता है प्रेसिडेंसी सुदार ग्री में बंद संजेरोय की डिमांड तो जैसे खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही पहले उसने मटन खाया फिर सोने के लिए एक्स्ट्रा समय मांगा और अब उसको अंडा और चाउमीन भी चाहिए जेल सूतरों के मुताबिक प्रेसिडेंसी जेल की सेल नंबर 21 में बंद रेप क्यारोपी को पॉलिग्राफ टेस्ट से पहले मटन परोसा गया था हाना कि ये जेल मैन्यू के मुताबिक ही था लेकिन अब उसने जेल अधिकारियों से डिमांड की है कि खाने में रोटी सबजी की जगा अंडा और चाउमीन दो जेल का साधा खाना खाने से संजे उब गया है इसलिए वो चाउमीन खाना चाहता है हाना कि जेल प्रसाशन ने उसे कड़ी फटकार लगाई है और अंडा चाउमीन परोसने से साफ इंकार कर दिया है संजे रॉय की अंडा चाउमीन वाली डिमांड पूरी करने से जेल प्रसाशन ने साफ मना कर दिया है दरसल जेल नियमों के मताबिक कैदी को वही खाना दिया जाता है जो सभी कैदी खाते हैं नहीं किसी कैदी को घर का खाना खाने की अजाज़त दी जाती है क्योंकि ये जेल नियमों के खिलाप है सूत्रों के मताविक संजे रॉय जेल में मिलने वाली रोटी सब्जी देखकर गुस्सा करने लगा और उसने अंडा चाउमिन की मांग कर डाली अधिकारियों के फटकार लगाने के बाद फिर उसने वोही रोटी सब्जी खाई लेडी रॉक्टर की हत्या क्या रोपी संजे रॉय को जैसे अपने किये का जरा साभी पच्चतावा नहीं है वो तो चैन की नीन सोना चाहता है CBI हिरासत में सुधार गरे भेज़े जाने के बाद उसने चैन की नीन लेने के लिए एक्स्ट्रा समय भी मांगा था अब चाउमिन की डिमांड उसने करडा ली है जिसे पूरा नहीं किया गया वही घटना पर DCP सेंटरल इंदरा मुखर जी ने सबूतों से छेरचार क्या रोपों का खंडन किया उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फरेंस में क्या कुछ कहा सुनिये सेमिनार हॉल जो है जो मैंने पिछले दिन भी बताया था 51 feet by 32 feet का था उसके अंदर dead body जहां पे थी वहां से लेके 40 feet तक हमारा कॉर्डन था पूरे रूम में so it is basically 40 और 32 feet पूरा कॉर्डन अप था जो भी process जो investigation team को करना होता है मान लीजिये seize करना हो, inquest करना हो, forensic officials का आना हो या judicial magistrate को रहना हो या किसी को वहां पे dead body shifting करने के लिए सामान लेके आना हो ये सारी चीजे जो है उस 40 feet के अंदर हुई थी ये कॉर्डन हमने साड़े 10 बज़े तक लगा दिया था, हमको 10 बच के 10 मिनिट तक खबर मिल गई थी तो instantly हमारे लोगों ने जाके कॉर्डन अफ कर दिया और कॉर्डन अफ करने के बाहर वाली जो जगा है, जो की seminar hall के अंदर है वहाँ पे parents के आके बैटना, जो emergency में जो medical officer जो broad dead declare करता है उनका जो बैट के लिख के जो declare करना होता है, वो तो emergency में ही रहते हैं लेकिन उनको भी junior doctors ने या वहाँ पे जो hospital के जो लोग थे, उन्होंने सबने request किया था कि ये सारी चीजे जो है, जितना भी paperwork है, वो उनके सामने होना चाहिए इसलिए वो जगा जो है, उनके लिए अलग से हमने arrange कर दिया था कि वो लोग वहाँ पे ये सब काम कर सकते हैं, उन्होंने अपना जितना demand था कि उनको क्या-क्या चाहिए, विडियोग्रफी चाहिए, या उनके पास जो है तीन-चार demand जो time-to-time change हुए, ये सारी चीजे जो है, उस area में हुई थी माम, जो quadrant of area नहीं था, इंवेस्टिकेशन चो पहले, harvest police so sure कि वो P.O. नहीं है, या crime वहाँ पे commitment नहीं हुआ है, जो seminar hall के अंदर का इलागा, जो quadrant of नहीं है, देखिए, अगर हम लोग मान के चलते हैं कि quadrant of, हम लोग बार-बार इसी चीज़ पे focus कर रहे हैं, तो देखिए, यहाँ पे दो level का quadrant था, एक तो जहाँ पे हमको body मिली, उसके तुरंथी बात, एक दम body के सामने, वहाँ एक already curtain हमने place कर दिया था, because आप लोग समझ सकते हैं, यह एक dead body के dignity की बात है, तो वहाँ पे एक level का quadrant था, और उसके बाद 40 feet दूर, जितनी जगा एक team को काम करने के लिए, क्योंकि team अकेले तो एक इंसान नहीं आती, वो लोग अपना camera लेके आते हैं, उनका paperwork लेके आते हैं, उनको तो जो जो चीजें चाहिए, वो लेके आते हैं, तो थोड़ी सी जगा उनको देनी पड़ती है, तो इसको भी हमने बहुत अच्छे से देखा, और जब जब जो जो हमें मिला, हमने हमनारे case diary में रखा, और बाद में जब case CBI को गया, हमने ये सारी चीजें उनको दे दी, कोलकाता के आरजिकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में ट्रेनी डॉक्टर का शब 9 अगस की सुबा सेमिनार हॉल के अंदर मिला था, संजराय को अगले दिन गिरफतार भी कर लिया गया था, कलकता हाई कोट ने मामले क की जान 13 अगस को कोलकाता पुलिस से CBI को देने का आदेश दे दिया था, CBI 14 अगस को मामले की जान शुरू कर दी थी, तब से लेकर अब तक संजराय अलग अलग दिमांड कर रहा है, जिसके बाद से उसको लेकर कई चुकाने वाले खुला से सामने आ रहे हैं, ऐसे ही भवानीपूर इलाके में रहता है और भवानीपूर इलाके की कुछ लोग जो से काफी समय से जानते हैं, वो हमारे साथ मोजूद हैं, आप से जानना चाहेंगे, आप संजराय को कब से जानते हैं, हम तो छोटा से जानते हैं, बचपन से, एक ही गली में रहते हैं, तो बच पीता था तो पीता था तो रेवलर शराब पीता था तीन सो पहिसाथ दिन अच्छा और उसके बार आप लोगों का कहना है कि वो छेड़ चाड़ भी करता था तो पी लेने का बादी वो अलग तरफ अलग टाइब का हरकत करता था अच्छा उसका मतलब बेवार क्या हो जाता माय सियाना सियाना भाब मतलब एक तरीगे से कहा जांब कि हिंसक हो जाता है कि इसरा मतलब उस्मादा को पुली साम ए वह हम बुलति है क्रूंटा करें पोली संह पहिसा थरा नहीं करतें इसके टुट्डिय करें कि उसका तो चातो साधी में सना फिर सुनने में हाळा पांज हो साधी नहीं अच्yk अच्छे साधी उसकी पत्नी से ही उसके अच्छे संब्ल नहिए नहीं नहीं को भी मार्ण पीट दरू पीनिगावद मार्ण पीट кв झाल